आलोक जी आपसे शुरू कर रहा हूं। आलोक जी, ऐसा कहां होता है? आपका तो गढ़ रहा है Amethi-Raebareli, दो दिन रह गए, आखिरी तारीख नामांकन की दो दिन बाद, अभी तक आप नहीं बता रहे कौन लड़ेगा Amethi-Raebareli से। आलोक जी।
देखिए, मुझे लगता है कि पूरा देश ही जानना चाहता है, मैं भी जानना चाहता हूं, आप भी जानना चाहते हैं। और अगले 24 घंटे छोड़िए, मुझे लगता है 20 घंटे में पता चल जाएगा। हम दोनों सीटें वो तो जीत ही रहे हैं। मैं बिहार में हूं मानक जी, जिस तरह का पॉजिटिव माहौल इंडिया गठबंधन के लिए बना हुआ है, चौंकाने वाले रिजल्ट आएंगे। तमाम जो आपके आंकड़े हैं, कौन कितने वोट से हारा, कौन कितने वोट से जीता पिछली बार, सब रखे रह जाएंगे। पूरी हवा बदली हुई है, सारे समीकरण, सारे जाति धर्म के लोग सब समझ चुके हैं कि जो झूठ की सरकार है इसको इस बार उखाड़ कर फेंक देना है। जहां तक Amethi-Raebareli की बात है, हर कार्यकर्ता, हर व्यक्ति वहां पर चाहता है कि माननीय rahul gandhi जी और प्रियंका जी चुनाव लड़ें। उन्हीं को तय करना है, खड़गे जी को तय करना है, सेंट्रल इलेक्शन कमेटी को तय करना है। लेकिन ये कहीं ना कहीं मुझे स्ट्रैटेजी का हिस्सा नजर आता है कि कब डिक्लेयर करना है, कब नहीं करना है। congress पार्टी कभी भी निर्णय ना ले ऐसा नहीं होता है। मुझे लगता है, जहां तक मेरी समझ है, कि बहुत जल्द पूरे देश को पता भी चलेगा और बहुत अच्छा निर्णय भी होगा। जो निर्णय अमेठी और raebareli के लिए अच्छा होगा, पूरी जनता वहां की एक एक कार्यकर्ता चाहता है कि rahul gandhi जी और प्रियंका जी लड़ें।
आलोक जी, ये तो देखिए, ये तो खड़गे जी भी बोल चुके, ठीक है, खड़गे जी भी बोल चुके कि हम चौंकाएंगे, सरप्राइज करेंगे, ये तो बोल चुके वो। लेकिन ये रणनीति कैसी हुई कि नामांकन के आखिरी दिन से एक दिन पहले अपना उम्मीदवार घोषित किया जाए? हमें तो सबको यह लगता है कि कहीं ना कहीं congress पार्टी तय नहीं कर पा रही है, rahul gandhi priyanka gandhi तय नहीं कर पा रहे हैं, मुश्किल फैसला है।
देखिए, नहीं, ऐसा नहीं है मानक जी, जिन लोगों के आप नाम ले रहे हैं पूरे देश में चुनाव लड़वा रहे हैं वो, और जिस तरह से उन्होंने चार चार हजार किलोमीटर की यात्रा की है, ये बहुत छोटा सा फैसला है उनके लिए। और मुझे नहीं पता, क्योंकि मैं, अ, उनसे डायरेक्ट संपर्क में नहीं हूं इस विषय को लेकर, तो फैसला हो भी गया हो नहीं भी हुआ हो, लेकिन वो जो बलविंदर सिंह सरदार जी अमेठी raebareli से लड़ेंगे BJP के, उनका नॉमिनेशन कब का है?
एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, बी, हमें तो पता नहीं है BJP से कौन लड़ रहा है, raebareli से आपको कैसे पता कौन लड़ रहा है? आलोक जी
नहीं, हमें पता चला कोई सरदार, सरदार बलविंदर सिंह कोई लड़ रहे हैं वहां से।
अरे कमाल है, अगर <laughs> इतना आसान फैसला होता BJP ने अब तक अनाउंस कर दिया होता, क्यों नहीं अनाउंस किया अभी तक बताइए?
मैं वही कह रहा, मैं वही कह रहा हूं, BJP डरी हुई है। एक जगह तो सिटिंग उनकी सांसद हैं, वो ठीक है, उन्होंने तो, वो तो जहां से चाहेंगी लड़ जाएंगी, वो तो, अ, मतलब बड़ी लीडर्स में से हैं और आपको पता ही है उनका, तो वो तो जहां से चाहेंगी लड़ जाएंगी वो तो। लेकिन, अ, raebareli से BJP भी निर्णय नहीं कर पाई है। मुझे लगता है दोनों पार्टियां किसी ना किसी एंगल से स्ट्रैटेजी के तहत ही कैंडिडेट्स को डिक्लेयर नहीं कर रही हैं।
आलोक जी मान लीजिए ना, मुश्किल फैसला है, मान लीजिए बहुत मुश्किल फैसला है, rahul gandhi अगर दूसरी बार हार गए तो सोचिए कैसा दाग लगेगा।
देखिए
दूसरी बात, priyanka gandhi अगर raebareli से हार गई तो इलेक्टोरल डेब्यू, पहला चुनाव हारने का यह दाग लग जाएगा। और दूसरा, दोनों स्टार प्रचारक आपके, अगर उनको उतारा तो एक सीट पर सीमित होना पड़ेगा 15 दिन के लिए। मुश्किल फैसला है।
देखिए चुनाव में मानक जी, चुनाव जो है वो हार और जीत ही होती है, और गांधी फैमिली तो कभी किसी चीज से डर का तो मतलब ही नहीं उठता है। जिस तरह का उनका व्यक्तित्व है, हार और जीत वो तो जनता के अधीन है। इस बार तो जो हालात हैं मानक जी, मैं ग्राउंड पे आपको बता रहा हूं, आज से दो महीने पहले जो चीजें नजर आ रही थी, जो आज नजर आ रही हैं, जनता जिस तरह से मुखर होकर मोदी जी के खिलाफ आई है और जिस तरह से BJP रूलिंग स्टेट्स में वो पोल परसेंटेज का भी हमने आपने एक दिन एक शो किया था, एक एक आदमी कह रहा है कि इस बार मोदी जी को हटाना है, इस झूठी और भ्रष्ट इलेक्ट्रोल बॉन्ड वाली सरकार को, नोटबंदी वाली को हटाना है। Amethi-Raebareli तो दोनों लड़ेंगे तो सुबह साढ़े दस बजे BJP वाले सब भाग जाएंगे काउंटिंग के दिन, कोई नहीं आएगा सामने, मतलब एक तरफा चुनाव होगा। Amethi-Raebareli छोड़िए, यूपी के अंदर जिस तरह के हालात हैं कि बहुत चौंकाने वाले नतीजे आएंगे। वो जो फील गुड फैक्टर था ना, जो 2004 वाला मानक जी, मुझे बहुत ज्यादा तो याद नहीं, धुंधली धुंधली मुझे उसकी भी समय की भी याददाश्त है, उससे फार फार बेटर है। अटल बिहारी वाजपेयी जी के खिलाफ माहौल नहीं था, सरकार के एमएलए एमपीज के खिलाफ माहौल जरूर था।
हम्म,
इस बार मोदी जी के खिलाफ है, सरकार के खिलाफ है। ओम बिरला अपने यहाँ चुनाव प्रचार नहीं कर पाए और जो ओवर कॉन्फिडेंस BJP का था वो लेके बैठेगा इनको पूरी तरह से।
ओके, ओके जफर।
हमने तो